सिंधी समाज भारत में महत्वपूर्ण स्थान रखता है विशेश कर व्यापार से जुड़ा ये वर्ग विभाजन पूर्व भारत के सिंधिक शेत्र के वासी थे सूफी परंपरा से प्रेरित इस समुदाय की संख्या आज भारत में कम है लेकिन हर संस्कृती की तरहा इनके भी अपने कुछ विशेश पर्व है सिंधी समुदाय अपने इश्ट देव भगवान जूले लाल की जयनती को बेहत धूम धाम से मनाती है जो चेटी चंद के नाम से भी जाना जाता है आईए जानते हैं भगवान जूले लाल जी की जयनती से जुड़ी विशेश बाते सिंधी समाच प्राचीन काल में अधिकतर जल मार्ग द्वारा गपार किया करते थे इसलिए उनके देवता भी जल से जुड़े हुए है इनकी मान्यतानुसार भगवान जूले लाल जल भी देवता के अफ़तार है इन्हें उडेरो लाल जूले लाल लाल साइं आदी नामों से भी जाना जाता है उडेरो लाल ने जनता को एकता, शानती और सत्य का मार्ग दिखाया मुस्लिमों में ये ख्वाजा खिज्र जिन्दह पीर के नाम से मशूर है जल देवता का अफ़तार भगवान जूले लाल के अफ़तरन से जुड़ी कहानी वड़ी रोचक है कहा जाता है कि सिंध प्रदेश जो अब पाकिस्तान में है कि ठठा नगर में मीरक शाह नाम का अत्याचारी राजा था उसके अत्याचार से दुखी होकर लोगों ने 40 दिनों तक श्रद्धा पूर्वक जल किनारे पूजा की इसके बाद जल देवता मत्से के रूप में आए और उन्होंने भविश्यवानी की कि वो जल्द ही राजा के अत्याचारों का अंत करने के लिए जन्म लेंगे भगवान जूले लाल का जन्म और मन्नत मांगने का दिन इसके बाद चैतर शुकल डुतिया को ठाको रतन राय के घर माता देवकी ने पुत्र को जन्म दिया जिसका नाम उडेरो लाल रखा गया भगवान जूले लाल के जन्मोत्सफ को सिंधी समाज चेटी चंद पर्व के रूप में भी मनाता है मान्यता है कि इस दिन मांगी हुई मन्नत अवश्य पूरी होती है आज भी पूरे विश्व में चैत्र मा की चंद्र तिथी पर भगवान जूले लाल की जयनती मनाई जाती है दिलाई मुक्ती बालक के जन्म की खबर सुनकर मीरक शाह ने उसे समाप्त करवाने की योजना बनाई लेकिन सफल नहीं हो सका उल्टे राजा के महल में आग लग गई अपने सैनिकों की हार और आग के डर से वाच्षा भाग कर जूले लाल जी के चरणों में गिर पड़ा इस तरह बाले अवस्था से ही चमतकारों के कारण वागवान जूले लाल के प्रती लोगों की आजथा प्रबल होती चली गई कहा जाता है कि प्राचीन काल में जब सिंधी समुदाए व्यापार के लिए जल मार्ग से जाते थे तो स्त्रिया उनके सकुशल लोटने के लिए जर्धेवता से मननत मांगती थी और जब पुरुष कुशल लोट आते थे तो चेटी चंद पर्व पर भंडारा आयोजत किया जाता था जोती स्वरूप भगवान जूले लाल से जुडी एक और रोचक बात है कि वे ज्योती स्वरूप में विराजमान है आज भी जूले लाल मंदे में इनकी अखंड ज्योती प्रज्वलित रहती है सिंधी समाज उन बेहत चुने हुए समाजों में एक है जो अल्प संख्यक होने के बावजूद अपनी पहचान और संस्कृती को बनाए हुए है जूले लाल जयनती सिंधी समाज के लिए अपनी संस्कृती को दुनिया के सामने रखनी और एक साथ खुशिया मनाने का पर्व है आज समाज देश माज चेटी चान्द पर्वनी उजवनी करवाम आवे चे चेटी चान्द सिंधीयों ना इसके देव जूले लालनी जन्मजानती तरीके उजवाम आवे चे आज देश सिंधीयों पोताना नवा वर्ष नी उजवनी करे चे चेटी चंद जी लख लख वाधायों एडले के नवा वर्ष नी शुप्ताव ना वापी सिंधी लोको आपर्वनी खुब हर्षोलासी उजवनी करे चे समगर विश्वमा जिया जिया सिंधी हो छे त्या जुले लाली शुपायात्रा काटवा मावे चे तो भावना दर्मा पन इस चुदेव जुले लाली शुपायात्रा काटवा मावी चे आप निहारी रहिया च्वा शुपायात्रा आयो जूलन जो मेलो अचो तक शूमनाईू जूलन जे मेले में अची सबई त मौझ मचायू जे टी चे लजू सब के वधायू ने ताल जू सब के वधायू सिंदी समाज ना इष्ट देव बगवान जूलेलाल साहर नी जन्म जयन्ती एकले के प्रागतिया दिन नव वरश चेटी चांद नी पावनगर सहित जिल्ला शिहो तालिताना धोला महुआ सहित ना गामो मा सिंदी समाज दोरा चेटी चांद नी आस्ता पुरुवक और अने अलेक विधी काजेक्रमों साथे उजवनी करवा मा अवी जूलन जो मेलो अचो तक शूम नायू चेटी चंद जू सबखेवा धायू सोबा यत्रा बहुच जेमा पबलीक दिलती जोडाये से बहुच खुशी नी वाद छे नूतन वरश हिंदू नूतन वरश पन भावनगर मा उजवा मा वी रियो शे तो चेटी चंद नी वस्ते आ सोबा यत्रा मा जेटला भी लोग सामिल जया से बदानों अबार मानूशू अने भगवान लाल से बदानी मनों कामनों पूर्ण करें आवी ज भगवान जुले आलने प्रारतना से जय जुलेला जय जुलेला